मन्सोर में बढ़ती ठंड को देखते हुए शोशल मीडिया पर डली पोस्ट के बाद कई लोगों ने जरुवत मन्द लोगों के चैरे पर खुशी ला दी दरसल खंड से ठीटूरते लोगों के लिए कपड़े इखटे करने के लिए शेहर के युवा पत्रकार कमलेश गडिया ने एक पोस्ट फेस्बुक और वाटसप पर शेहर की जिसके बाद कई लोगों ने अपने पुराने गर्म कपड़े एकत रखी वह गांधी चुराया पर देना ब्यंक के नीचे बनी नेकी की दिवार पर रख दिये आज भी आनंदक परिवार से जुड़ी श्रीमती वीना सी योग्यंज सी अंजुम शाह कमलेश गडिया अनुक परमार और हाल ही में महत चार साल की उम्र में मंसूर का नाम रोशन करने वाले पलक्ष ओस्वाल न देखें सबी जानते के ठंड चल रहे हैं और इस ठंड में जो लोग बेगर है जो निर्धन है अधिक्षारती करने वाले लोग हैं तो उनके पास पहने के लिए कई बार कपड़े नहीं होते हैं जो गरम कपड़े होते हैं और हम अमुमन जानते के कहीं घरो में ऐसे तो हम लोगों ने के सोचल मीडिया पर आनंद सुंस्तान के जर्येक अभियान चला था आज चला है जो पड़े हैं वो यूज नहीं आ रहे हैं यहां रखेंगे तो किसी गरीब की काम आएंगे जो इस ठण में वह पहन पाएंगे वह इस ठण से बच पाएंगे आनंदम में राज आनंद संसान भोपाल से आनंदम का एक प्रोजेक्ट है ये और इसमें नेकी की दिवार करके कॉंसेप्ट है जिसके तहत हम यहाँ पर अभी सर्दी के मद्दे नजर कुछ गरम कपड़े सभी लोगों के सयोग से रखने आये हैं जिससे जो जरूरतमन लोग हैं उनको इसका लाब मिल सके